नमस्कार, आप देख रहे हैं अपना उत्तराखंड। मैं हूं आपके साथ नेहा परिहार। नजर डालते हैं उत्तराखंड की खबरों पर। मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत के कोरोना संक्रमित हो जाने के बाद अब विधानसभा सत्र में ट्रेजरी बेंच का पूरा कार्यभार कैबिनेट मंत्री मदन कौशिक के कंधों पर आ गया है। सत्र के दौरान संसदीय और विधायकी कार्यों का जिम्मा संभालना बेशक उनके लिए कोई नया नहीं है, लेकिन बार वो मुख्यमंत्री की गैर मौजूदगी में संसद का मोर्चा संभालते नजर आएंगे। दिल्ली के उप मुख्यमंत्री और आम आदमी पार्टी के वरिष्ठ नेता मनीष सिसोदिया देहरादून पहुंचे। हरिद्वार से दून पहुंचकर उन्होंने सबसे पहले शहीद स्मारक पर आंदोलनकारियों को नमन किया। इसके बाद मनीष सिसोदिया ने घंटाघर स्थित स्वर्गीय इंद्रमणि बडोनी की प्रतिमा पर माल्यार्पण किया। इस दौरान उन्होंने सरकार पर निशाना साधते हुए कहा कि उत्तराखंड में 20 सालों में शिक्षा व्यवस्था का बुरा हाल हो गया है। Uttarakhand hotel and restaurant association के प्रदेश अध्यक्ष संदीप सहानी ने मसूरी में पत्रकारों से वार्ता की। इस दौरान उन्होंने कहा, कोरोना काल में उत्तराखंड और रेस्टोरेंट उद्योग पूरी तरीके से प्रभावित हुए हैं। लगातार केंद्र और राज्य सरकार से आग्रह किया जा रहा है कि उत्तराखंड के पर्यटन उद्योग को बचाए जाने को लेकर ठोस कदम उठाए जाए। साथ ही उन्होंने कहा कि ये चिंता का विषय है कि अगर प्रदेश का पर्यटन उद्योग समाप्त हो गया तो यहाँ पर बेरोजगारी और भुखमरी पैदा हो जाएगी, जो आने वाले समय के लिए घातक सिद्ध होगी। कुंभ मेले की तैयारियों को लेकर तीर्थनगरी ऋषिकेश में कुंभ मेला अधिकारी आईजी संजय गुंजियाल ने ऋषिकेश जनप्रतिनिधियों और स्थानीय व्यापारियों के साथ बैठक की। इस बैठक में व्यापारियों ने कुंभ मेला अधिकारी को शहर की मूलभूत समस्याओं से अवगत कराया और कुंभ बजट से ही इनके समाधान की मांग भी की है। बैठक में व्यापारियों ने कहा कि कुंभ मेले की शुरुआत होने में महज कुछ ही दिन शेष रह गए हैं, लेकिन अभी तक तीर्थनगरी में कुंभ मेला की व्यवस्थाएं पूरी तरह से चौपट दिख रही हैं। अपना उत्तराखंड में फिलहाल इतना ही। नमस्कार।